इस चैनल पर मैं लेकर आया हूँ आपके लिए ग्रीन ओलंपियाट की वीडियो जिसे आप यूज कर सकते हूं ग्रीन ओलंपियाट की प्रप्रेशन के लिए इसके अंदर कोशन्स हैं जिसे आपको अटेम्ट करना है और कमेंट करके बताना है कि आपके अकॉर्डिंग करेक् सूरड़स्ट, और वुड़ चिप्स इस कोशन के अंदर आपसे पूशा जा रहा है उस फ्यूल का नाम बताईए जिसे कि हम फर्मेंट करके क्रियेट कर सकते हैं सूगर केंपको सौरड़स्ट को कौन को और वुड़ चिप्स को तो इस कोशन में आपको उस फ्यूल को लिए रोग जन बोल सकते हैं तो ये चार आपके पास इन चार आप्शन में से correct answer क्या है ये आपको choose करना है यािनि एक ऐसे fuel का नाम आपको identify करना है जिसे हम produce कर सकते हैं फर्मेंटिंग प्रोसेस के थूढर के तूंगर तो जो जैसे पेट्रोल वगरा भी है, उसके अंदर भी एतनोल वगरा को mix किया जा रहा है, तो ताकि जो पेट्रोल की जो requirement है, बहार की country से हमें ना लेनी पड़ी, । लिए ये चीजे की जा रही है, तो जो create किया जा रहा है, उसके अंदर ये sugar can, sawdust, corn, ये सब चीजों को इस्तमाल करके इसे बनाय जा रहा है, ठीक है, तो इस तरह से आप correct option भी लगा सकते हैं इस answer में, इसके बाद next question है आपके लिए, इस question में पूछा जा रहा है कि plants generally grow in soil, but they can also be grown in the liquid medium, the latter method is called, अब देखिए इस question में आप से पूछा जा रहा है, जैसे कई बार आपने देखा होग कि money plant को किसी पानी की बोतल में डाल करके भी अगर हम grow करवाना चाहें, तो grow करवा सकते हैं, तो यह जो method है, इस method को क्या बोला जा रहा है, यह question में पूछा जा रहा है, ज्यादा तर क्या होता है कि soil के अंदर grow करते है plant, लेकिन कुछ plant ऐसे होते हैं, जो soil के साथ साथ किसी liquid medium के थ्रूबी आप इसे grow करवा सकते हो, तो इस question में उस method के बारे में आप से पूछा जा रहा है, और चार options आपको दे दिये गए, इन चारों में इसे correct option क्या है, यह आपको choose करना है, option A में बोला जा रहा है, यह जो process है, जिसमें liquid के अंदर plant को grow करते हैं, उसे हम hydroponic बोलत हैं, और option C में आपको बोला जा रहा है, इसे hydro-scopic बोलते हैं, और option T में आपको बोला जा रहा है, इसे हम hydrophobics बोलते हैं, तो यह 4 options आपको दिये गया रहे है, इन 4 options में से correct answer आपके according क्या है, यह question को आपको attempt कर लेना है, तो इस question के एकर correct answer की बात करें, तो आपको option A दे र option A हो जाएगा, इसके बाद next question है, इस question में आपसे पूछा जारा है, कि hybrid rice is a type of rice produced by the cross-breeding two different kind of rice, which Asian scientist is known for as the father of hybrid rice, देखिए होता क्या है, जैसे कोई भी rice है, जैसे quality का rice है, और उसको दूसरी quality का rice के साथ जब mix करके, उसे hybrid rice में create किया जाता है, तो तीसरी तरह का rice create हो जाता है, different type of rice आप कह सकते हो, इसे create किया जाता है, यह scientifically इसे produce किया जाता है, इसे बनाया जाता है, तो एक scientist है, जो कि Asia के अंदर इस तरह का काम करते हैं, और उसे बोला जाता है, father of hybrid rice, तो वो person कोई है, उस person को आपको identify करने के लिए बोला जा रहे है, तो यहां चार options आपको दे दिए जा रहा है, कि Yuan Longping वो person है, जिनने father of hybrid rice बोल सकते है, option C में आपको बोला जा रहा है, कि यह काम जो है, यह scientist जो है, उनका नाम है, कहलासनात कॉल है, और option D में आपको बोला जा रहा है, कि Satoshi Omura एक person है, जो कि हम बोल सकते हैं, उनको, father of hybrid rice, तो यह चार options आपके सामने है, इन चारो option में से आपके according correct answer क्या है, यह आपको चूज करना है, देखिए, इस question के अगर correct answer की बात करें, तो जिसमें जो B options दे रहा है, यानि कि Yuan Longping जो है, यह ऐसे person है, जो कि इस तरह का से काम करते हैं, और इसे father of hybrid rice भी बोला जाता है, यानि कि two different kind of rice है, और उसकी जो quality है, उन question में आप से पूछा जा रहा है, कि plants needs water and light for growth, name the phenomena in which a plant is oriented to grow towards the source of light, जैसे आप लोगोंने sunflower देखा होगा, sunflower वो एक ऐसा plant है, जिसके अंदर जो flower होता, ग्रो करता है, जिस तरफ sun move करता है, उसी तरह वो ग्रो करता है, तो इस question में भी कुछ ऐसा है, बोला जा रहा है, कि जो भ सूरज की तरफ, जैने जिस तरफ भी light होती है, उस तरफ भी oriented होते है, तो आप से पूछा जा रहा है, इस question के अंदर, उस phenomenon को बोलते हैं, यह आपको बताना है, जैसे sunflower को अगर आपने देखा होगा, ध्यान से observe किया होगा, तो जिस तरफ सूरज की रोशनी होती है, उस तर आपको बोला जा रहा है, इसे photo chronopism ms बोल सकते है, बब्योंद यह यह चारौप्शन से आपके सामने, इन चारौप्शन में से correct answer क्या है, यह आपको च्यूज करना है, चली question को attempt कर लीजिए, तो इस question के यह तो इस परस्ट ऑपशन के बpling आपको दे राख़ा है, इसका correct answer ह यानि कि यह जो process होता है, जिसके अंदर कोई भी plant, sun की तरफ यार light की तरफ जो उसका face एक तरह से कह सकते होता है, उसे हम phototropism बोलते हैं, तो इस तरह से आप यहां first option जो आपको दे रखा है, इस पर टिक कर सकते हैं, यह आपका correct answer हो जाएगा, इसके बाद next question है, इस question में soil के अंदर से, soil के अंदर जैसे salt वगरा mix हो गया है, तो salt को कैसे remove करते हैं, remove करने की process के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, उस process का आपको नाम बताना है, option A में आपको बोला जा रहा है, कि यह जो process होता है, इसे हम senulation बोलते हैं, option B में आपको बोला जा रहा है, इसे bio remediation और option C में आपको बोला जारा है इसे oxidation बोलते हैं और option D में आपको बोला जारा है इसे python remediation बोलते हैं तो यह चार options आपको दे रखें इन चार options में से आपके according correct answer किया है यह आपको choose करना है देखें जब भी soil वगरा होता है अगर उसमें salt की quantity या मातरा ज्यादा होगी तो plant वग options दे रखा है यह इसका correct answer हो जाएगा यानि कि यहां पर आप attempt कर सकते हैं इसके second option को यानि कि B को ठीक है अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताईए कि आपने कितने questions के answer सही करें ठीक है वीडियो को लाइक कर दीजिए तकि ऐसी और वीडियो मैं आपकी लिए चैनल पर ल आपके कमेंट का आपके queries का मुझे इंतजार रहेगा मैं आपको reply 100% करूँगा ठीक है तो चैनल friends at the rate preparation को subscribe कर लीजिएगा और इसके साथ मेरा एक और चैनल यानि कि यहाला चैनल Mr. Krishna Shah इस चैनल को भी subscribe करके bell icon प्रेस कर दीजिए तक कि जब भी मैं वीडियो अप्लोड करू ठीक है अगर आप केंदरी विद्याले के student है तो आप लोग मेरा telegram group join कर लीजिए जहां आपको केंदरी विद्याले से related सारी updates आपको time to time मिलते रहेगी इन सबका लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा ठीक है तो thanks for watching बाब बाई